नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा जो ग्रुप डी सीईटी लिया जाएगा, यानी कि सीईटी ग्रुप डी की तैयारियां अब ज़ोरों पर हैं। 21-22 अक्टूबर को यह एग्ज़ाम होना है, सुबह और शाम की शिफ्ट में, यानी कि हर दिन दो शिफ्ट रहेंगी। इसके अलावा पहले जो 17 ज़िलों में एग्ज़ाम होता था, अब 19 ज़िलों में होगा। और क्या-क्या रणनीति में बदलाव किया गया है, इसके अलावा चेयरमैन साहब ने क्या बयान दिया है, पूरी इन्फॉर्मेशन विस्तार से आपको बताएंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि विश्वसनीय और सटीक न्यूज़ आपको यहाँ पर मिलती हैं, फेक न्यूज़ कभी नहीं दी जाती। साथियों ये देखिए, ग्रुप डी भर्ती सीईटी की तैयारियों में कर्मचारी चयन आयोग ब्लॉक और तंग गलियों में नहीं होंगे परीक्षा केंद्र, यानी कि आपकी बार ब्लॉक स्तर के ऊपर कोई भी परीक्षा केंद्र नहीं बनाया जाएगा, ये डिसीजन लिया गया है। चेयरमैन साहब का बयान देखने से पहले साथियों ये देखिए, पंचकुला और चंडीगढ़ में दोगुने होंगे सेंटर। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने जब पिछली बार ग्रुप सी का पेपर लिया था तब पंचकुला और चंडीगढ़ में कम सेंटर बनाए गए थे। चूँकि दोनों जगह स्कूलों में परीक्षा केंद्र बन सकते हैं, ऐसे में आयोग ने निर्णय लिया है कि इन शहरों में पिछली बार से दोगुनी संख्या में सेंटर बनाए जाएंगे। इन सेंटरों की डिटेल जुटाई जा रही है और जल्द ही यह डिटेल एनटीए को साझा कर दी जाएगी, ताकि अधिकतर अभ्यर्थी पंचकुला और चंडीगढ़ में परीक्षा दे सकें। 21 और 22 अक्टूबर को ग्रुप डी सीईटी का एग्ज़ाम होना है। एक सत्र में कम से कम 3 लाख कैंडिडेट परीक्षा दे पाएंगे। 13,000 से अधिक पदों के ऊपर भर्ती होनी है और ख़ास बात यह है कि मेरिट के आधार पर इन युवाओं को नौकरी मिलेगी। लेकिन साथियों अब 19 ज़िले किए गए हैं, इन ज़िलों में यह ध्यान रखा जाएगा कि भीड़ भाड़ वाले इलाकों में परीक्षा केंद्र नहीं होने चाहिए। इसके लिए टीम पूरी जानकारी जुटा रही है। ऐसे सेंटरों को काटकर नए सेंटर बनाए जा रहे हैं। ये सेंटर वहाँ होंगे जहाँ गलियाँ तंग नहीं होंगी और भीड़ भाड़ भी नहीं होगी, यानी कि महज 3 ज़िलों को छोड़कर बाकी सभी ज़िलों में ग्रुप डी की परीक्षा है वो करवाई जाएगी। ये देखिए साथियों, आपको पता है हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की टीमें ज़िलों का दौरा कर रही थी और अब वह लौट आई हैं। आयोग के चेयरमैन भोपाल सिंह जी खदरी ने बताया है कि अब आयोग की ओर से 3 कैटेगरी यानी कि ए, बी और सी, 3 कैटेगरी में परीक्षा केंद्रों को बांटा गया है। अब की बार ब्लॉक स्तर के ऊपर कोई भी परीक्षा केंद्र नहीं होगा, क्योंकि यह शहर से बहुत दूर होता है और वहाँ तक आवागमन के साधन भी इतने नहीं होते, इसलिए परीक्षार्थी को परेशानी का सामना करना पड़ता है। यही नहीं, तंग गलियों में भी परीक्षा केंद्र नहीं बनाए जाएंगे। जिन सेंटरों में इस तरह की दिक्कत होगी उनको ग्रुप सी में डाल दिया जाएगा।
यानी कि ग्रुप सी का मतलब समझे साथियों, ए, बी और सी तीन कैटेगरी जो बनाई गई है, तो ग्रुप सी में ऐसे सेंटरों को डाला जाएगा जहां तंग गलियां हैं या जो मेन शहर से दूर हैं। और जो परीक्षा का आयोजन होगा, ये देखिए परीक्षा का आयोजन केवल ग्रुप ए और बी के सेंटरों में ही किया जाएगा, यानी कि टॉप सेंटरों में परीक्षा का आयोजन करवाया जाएगा और जो दूर सेंटर रहेगा उसे ग्रुप सी में डाल दिया जाएगा और वहाँ पर एग्ज़ाम नहीं होने वाला। तो ये बड़ा अपडेट है, ये नया बयान चेयरमैन साहब का आया है कि अब की बार रणनीति में बदलाव किया गया है, ब्लॉक स्तर और तंग गलियों में अब सेंटर नहीं रखे जाएंगे। तो ये बड़े फैसले एचएसएससी के द्वारा जी किए जा रहे हैं साथियों। आप अपनी तैयारी जारी रखें क्योंकि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है वो इक्कीस बाईस अक्टूबर के हिसाब से ही अपनी तैयारियां कर रहा है। एनटीए ग्रुप डी का ये एग्ज़ाम लेने वाला है। ऐसे ही और भर्तियों से रिलेटेड जानकारी के लिए चैनल के साथ बने रहें। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।